हेलो एवरीवन तो आज मैं आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ मच्छी के अंडों की भुर्जी की recipe जो 10 से 15 मिनट बनकर रेडी होती है और बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। तो अगर आपको recipe पसंद है तो मेरी रिक्वेस्ट है, ज़रूर मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो फ़िश के एग होते हैं यानी मच्छी के अंडे होते हैं ना, वो लेंगे और उसे अच्छी तरीके से वॉश कर लेंगे। वॉश करने के बाद में इसे एक छन्नी में हम निथार लेंगे। निथारने के बाद में इसमें वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे, वन टीस्पून नमक डालेंगे और इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से इस पर लगा देंगे। यानी एक मैरिनेशन करेंगे हम, लेकिन इसे सबसे पहले आपको अच्छी तरीके से वॉश कर लेना है। वॉश करने के बाद में हम मैरिनेट करेंगे। अब इसे एक घंटा इसी तरीके से रहने देंगे। अब यहाँ पर एक घंटा हो चुका था, अब हम गैस ऑन करेंगे। गैस पर एक तवा रखेंगे हम इस तरह से, या कोई कढ़ाई भी ले सकते हो। उस पर डालेंगे फोर टेबल स्पून ऑयल। ऑयल को अच्छी तरीके से गर्म होने देंगे और इसमें जो मच्छी के अंडे हैं ये डाल देंगे और डालने के बाद में ढक्कन ढक देंगे। यहाँ पर ज़रूर सावधानी रखें आप, क्योंकि अंडे ऑयल ऑयल में जाने के बाद में चटकने लगते हैं और तो चटका लगने का डर होता है। तो इसे हम दो से तीन मिनट ढक देंगे और गैस की फ्लेम को स्लो कर देंगे। तो देखिएगा इसे हम तीन से चार मिनट हो चुके थे और अंडे जो है तो नीचे से अच्छी तरीके से पक चुके थे। तो अब हम क्या करेंगे, इसे पलट देंगे ताकि जो अंडे हैं तो दोनों साइड से बहुत ही अच्छी तरीके से फ्राई हो जाए और अंदर तक के इक्वल तरीके से फ्राई हो जाए। इसका जो अंदर तक के जो एक एक अंडा है वो अच्छी तरीके से फ्राई हो जाए। तो यहाँ और इसे पलटने देंगे और पलटने के बाद में फिर से हम इसे पाँच मिनट ढक देंगे और ढकने के बाद में जब ये अंडे पूरी तरह से फ्राई हो जाए ना तो हम क्या करेंगे, जिस स्पून से हम इसे पलट रहे हैं ना उसी से वहीं पर छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे ताकि अंदर से अगर थोड़े बहुत कच्चे रह भी गए हो तो अच्छी तरीके से पक जाएंगे। तो दो से तीन मिनट फिर से हम ढक देंगे ताकि अंदर तक के पक जाए। तो देखिएगा इसे कितने बढ़िया तरीके से पक चुके हैं। अब इसे साइड में रख देंगे। अब हम उसे गैस पर एक कढ़ाई चढ़ाएंगे, उसमें थ्री से फोर टेबल स्पून ऑयल डालेंगे। ऑयल में हम डालेंगे वन टीस्पून ज़ीरा। ज़ीरे को बढ़िया तरीके से हम चटकने देंगे ताकि ज़ीरे की अच्छी स्मेल आ जाए। अब हमने दो मीडियम साइज़ के अनियन लिया, इसे कद्दूकस कर लिया, एकदम फाइन वाले कद्दूकस से किया है ताकि एकदम बारीक से चॉप हो जाए। तो अगर आपके पास में कद्दूकस ना हो तो चॉपर से भी चॉप कर सकते हो, लेकिन खाली मिक्सी में हमें नहीं पीसना। अब इस प्याज को इसमें डाल देंगे, इसे अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन होने तक हमें फ्राई करना है। ऐसा नहीं है कि हल्का गुलाबी हो जाए और हम इसी टाइम पर दूसरे मसाले डाल दें, नहीं, बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने देंगे ताकि इसका सारा जो है तो कच्चापन निकल जाए। अब यहाँ पर गोल्डन ब्राउन हो चुका है, इसमें वन टीस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे और लहसुन अदरक का पेस्ट डालने के बाद में फिर इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। फिर लहसुन अदरक को भी अच्छी तरीके से पकने देंगे। अब एक टोमेटो को भी हमने कद्दूकस कर लिया या फिर आप मिक्सी में भी जो है तो टोमेटो की एक मीडियम साइज़ के टोमेटो की प्यूरी बना सकते हो और फिर हम इसमें एक टोमेटो की प्यूरी डाल देंगे या कद्दूकस करके डाल देंगे। टोमेटो को भी हम डालने के बाद में इसका जितना भी वाटर है उसे अच्छी तरीके से सूखने तक के हमें इसे पकाना है ताकि ये अच्छी तरीके से सूखा सूखा हो जाए। दो से तीन मिनट पकाने के बाद में फिर हम इसमें डालेंगे हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून जो है तो लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, वन टीस्पून धनिया पाउडर डालेंगे, हाफ़ टी स्पून गरम मसाला पाउडर डालेंगे, half teaspoon black pepper powder डालेंगे और एक लेमन लेंगे, एक लेमन का इसमें जूस हम निचोड़ डालेंगे ताकि जो है तो फ़िश का अंडे में जो है तो अच्छी तरीके से खटास और इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा बढ़िया हो जाए। अगर लेमन ना हो तो आप वन टीस्पून आमचूर पाउडर भी यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हो। अब इसमें फोर टेबल स्पून वाटर डालेंगे और इसका जो मसाला है बहुत ही अच्छी तरीके से हम भून लेंगे। पाँच से छः मिनट हम फुल फ्लेम पर मसाला भूनेंगे ताकि इसमें जितना भी ऑयल है वो सारा सेपरेट हो जाए। उतना हमें इन इस मसाले को भूनना है। जब इसका ऑयल रिलीज़ हो जाए तो हमें समझ जाना है कि जो है तो मसाला बहुत ही बढ़िया तरीके से भुन चुका है। अब देखिएगा इस जो ये तो मसाला बढ़िया तरीके से भून चुका है और इसने ऑयल भी रिलीज़ कर दिया था। अब इसमें टू टेबल स्पून धनिया पत्ता डालेंगे एकदम फाइन चॉप करके और फिर से अच्छे तरीके से इसे जो है तो मिक्स करेंगे और पकने देंगे ताकि जो है तो धनिया भी अच्छी तरीके से पक जाए। तो यहाँ पर जो है तो हमारा बिल्कुल बढ़िया तरीके से मसाला रेडी हो चुका है। अब हमने अंडे को जो फ्राई करके रखा था ना वो इसमें हम डाल देंगे। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से हमें मिक्स करेंगे। अगर आप ये अंडा करी बनाना चाहते हो तो इसे अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद में इसमें एक से दो कप पानी डालकर इसका जो है तो करी भी बना सकते हो। और अगर आपको भुने हुए इस तरीके के सूखे सूखे ये अंडे पसंद हो तो आप इसी तरीके से सूखे सूखे रखेंगे। तो हम इसी तरीके से सूखा सूखा ही पसंद करते हैं। तो इसे अच्छे तरीके से हम मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद में गैस की फ्लेम को स्लो करके इसे पाँच से सात मिनट फिर से पकने देंगे ताकि अच्छी तरीके से पक जाए। तो हमने ढक दिया था पाँच से सात मिनट। अब देखिएगा इसे अंडे कितनी बढ़िया तरीके से पक चुके थे और इसमें ऑयल भी सेपरेट हो चुका था। तो अगर आपको इसमें ग्रेवी चाहिए तो इस टाइम पे आप एक कप पानी इसमें यूज़ कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे जो है तो हमारे फ़िश के अंडों की भुर्जी जो है तो रेडी हो चुकी है। अब एक सर्विंग डिश लेंगे, इसमें सर्व करेंगे। यकीन मानिए बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है, एक बार ज़रूर बना के देखिएगा, आपको भी बहुत ज़्यादा पसंद आएँगी। और अगर आप इस मेथड से ये भुर्जी बनाएंगे तो ज़रूर मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये फ़िश के एग भुर्जी कैसी लगी। तो I hope guys आपको ये recipe पसंद आई हो। अगर आपको ये recipe पसंद है तो प्लीज़ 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 लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। साइड में जो बेल बटन आता है उस कॉल पर क्लिक कर देना ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अल्लाह हाफिज़ एंड टेक।